Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ अपना evening to night routine. तो चलिए देखते हैं।
सबसे पहले मैं किचन में आई और किचन में आने के बाद मैंने मसाला रखा मसाला दानी में, क्योंकि मसाला ख़त्म होने के बाद मैंने मसाला दानी को धोया था। और फिर मैं बच्चों के लिए दूध गर्म करने लगी थी और मैंने अपने लिए थोड़ी सी चाय भी बनाई। और चलिए पहले मैं दूध पिला लेती हूँ बच्चों को और चाय पी लेती हूँ, फिर मिलती हूँ आप लोगों से। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में लगे बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
बाय करो, बाय मम्मी को,
आजा।
बाय।
और अच्छे से आजा, अच्छे से देखियो। <laughs>
कहाँ जा रही बेटा? खेलने जा रही है दीदी साथ खेलने जा रही है।
हाँ हाँ हाँ।
और अब मैं बनाने लगी हूँ Kele ke puye. इसके लिए लिया है मैंने यहाँ पे तीन केले, एक कटोरी सूजी, पौने कटोरी के आसपास चीनी लिया है, एक कटोरी मैदा और एक छोटे गिलास से दूध लिया है और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे नारियल को कद्दूकस कर लिया है। और एक बड़े से बर्तन में मैंने तीनों केलों को छील करके रख लिया है। अब जो मैंने ये केले लिए हैं इसे मैं एक कांटे वाले चम्मच से इसको मैश करके एक इसका स्मूथ सा पेस्ट तैयार कर लूँगी। और आप देख सकते हैं केले बिल्कुल अच्छे से मैश हो चुके हैं। इसके बाद मैं इस पेस्ट में डाल रही हूँ जो मैंने मैदा लिया था, मैदा और सूजी। और इसके बाद मैं इसमें जो मैंने दूध लिया था इसे डाल करके सबको अच्छे से मिला लूँगी। सबको अच्छे से मिलाने के बाद मैं इसमें पानी डाल करके इसका एक घोल तैयार कर लूँगी।
सबको अच्छे से मिलाने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी चीनी और लास्ट में मैं यहाँ पे इसमें डाल रही हूँ कद्दूकस किया हुआ नारियल। और फिर घोल तैयार करने के बाद मैं इसे ढक कर के रख दूँगी। इसके बाद मैं तैयारी करने लगी थी सब्जी बनाने की और मैं बनाऊंगी आलू गोभी और मटर की सूखी सब्जी। ये रेसिपी मेरी है और ये थोड़ी सी यूनिक है और स्पेशल भी है, आप ट्राई कर सकते हैं। बनाने के बाद बहुत ही टेस्टी लगती है, आप एक बार ज़रूर बनाएं। सारे सब्जियों को मैंने काट करके अच्छे से धो लिया है। उसके बाद कढ़ाई गर्म होने के बाद मैं इसमें ऐड करूँगी रिफाइंड ऑयल। आप अपने पसंद का कोई भी तेल यूज कर सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद सबसे पहले मैं इसमें डालूँगी गोभी और इसको मैं ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी। और आप देख सकते हैं गोभी अच्छे से ब्राउन हो चुका है, इसे मैं निकाल लूँगी। और उसके बाद मैं इसमें डालूँगी कटा हुआ आलू और आलू को भी मैं ब्राउन होने तक फ्राई कर लूँगी।
और आप देख सकते हैं आलू भी अच्छे से फ्राई हो चुका है। इसे भी मैं गोभी वाले बर्तन में ही निकाल लूँगी। आलू फ्राई होने के बाद बर्तन में जो तेल बचा था वो थोड़ा ज़्यादा लग रहा था, तो मैंने एक बर्तन में थोड़ा सा उसमें से निकाल लिया है तेल। और तेल गरम होने के बाद मैं इसमें डालूँगी कुछ सूखे गरम मसाले। मैंने लिया है एक चम्मच जीरा। जीरा डालने के बाद एक डाला है एक बड़ी इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े, एक जावित्री का टुकड़ा और एक छोटी इलायची, और साथ में मैंने डाला है दो तीन लौंग। इसके बाद मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ा सा हींग। साथ ही साथ मैं यहाँ पे डाल रही हूँ अदरक और लहसुन, दोनों को मैंने एक साथ अच्छे से कूट लिया था। और फिर मैं सबको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पे डालूँगी कटा हुआ प्याज, और प्याज में मैं थोड़ा सा नमक डाल करके अच्छे से चला लूँगी और इसे मैं ब्राउन होने तक भून लूँगी। और आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी कटा हुआ टमाटर और उसके बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ मसाले। मसाले में मैंने लिया है हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे लिया है देगी लाल मिर्च पाउडर। और इसके बाद मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ नमक स्वादानुसार। और उसके बाद मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे थोड़ा सा पानी और फिर मसालों को अच्छे से मिला लूँगी। और अच्छे से मिलाने के बाद मैं इसे ढक करके धीमी आंच पे पकाऊंगी। देगी मिर्च पाउडर ज़्यादा तीखा नहीं होता है, इसे सब्जी में कलर लाने के लिए डाला जाता है। और आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से भुन चुका है। और इसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूंगी मटर और फिर मैं इसे ढक कर के पका लूँगी। और मटर हमारा लगभग अस्सी परसेंट हो चुका है। इसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी मलाई और मलाई डालने के बाद मैं अच्छे से मिला लूँगी। और उसके बाद मैं इसको जब तक पकाऊंगी जब तक कि मसाले से तेल अलग ना हो जाए। और आप देख सकते हैं मसाले से तेल बिल्कुल अलग हो गया है। और साथ में मैं यहाँ पे यूज कर रही हूँ कसूरी मेथी। और मैं फिर से एक बार मसाले को अच्छे से मिला लूँगी और उसके बाद मैं ऐड करूँगी यहाँ पे आलू और गोभी। फिर मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा पानी।
और पानी डालने के बाद मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और मैं इसमें ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा चीनी। चीनी डालने से सब्जी का टेस्ट बैलेंस हो जाता है और इसमें जो ऑयल ऑयल ऊपर दिखता है वो चीनी के वजह से ही होता है। और फिर मैं इसे ढक कर के मीडियम आंच पर पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी। अब सब्जी तैयार है, गैस को बंद कर लूँगी और उसके बाद मैं इसे किसी दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी। और मैं इसे गार्निश कर रही हूँ हरे धनिए के साथ। और अब मैं बनाने लगी हूँ पुए। कढ़ाई में तेल गरम हो चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी जो पुए बनाने के लिए मैंने जो घोल तैयार किए थे। जब पहले पुए का मैंने घोल डाला था तो वो पुआ थोड़ा सा नीचे से चिपक गया था। फिर मुझे लगा कि तेल थोड़ा सा कम है, शायद इसके वजह से हो रहा है। फिर मैंने थोड़ा सा तेल और डाला था इसमें। तेल डालने के बाद फिर पुआ चिपक नहीं रहा था और अच्छे से बिल्कुल फूले फूले से पुए बनने लगे। और पुए बनाने के बाद मैंने थोड़ी सी कचौरियाँ बनाई। और हमारा खाना बिल्कुल रेडी हो गया है। अब बारी है थाली लगाने की। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्लीज़ मेरे वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।